Australia दे रहा है तीन लाख से भी ज़्यादा जॉब वैकेंसीज। इन वैकेंसीज में कैसे अप्लाई करना है, क्या लोग गलतियां करते हैं जिनसे उनका ऑफर लेटर नहीं आता, वीज़ा नहीं आता, मतलब आगे प्रोसेस नहीं होता, तो वो क्या गलतियां लोग करते हैं। अगर आप भी ये गलतियां करते हो तो आप भी ये गलतियों को सुधारोगे और मेरे जो चार स्टेप्स हैं इनको फॉलो करोगे तो आपको भी Australia में काम मिल सकता है, अच्छी सैलरी ले सकते हो, फ्यूचर में जाके वहाँ पे आप पीआर भी ले सकते हो। आपने वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना और वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि ये जो चार स्टेप है ना, ये वही स्टेप है जिनसे आपका सारा प्रोसेस होगा। मेरा नाम है जी ए के वर्मा, आप देख रहे हैं GrowUp Services. सबसे पहले जो स्टेप की बात करता हूँ वो स्टेप होता है आपका डॉक्यूमेंटेशन, कि आपको क्या डॉक्यूमेंटेशन कैसे रेडी करनी है और लाइक कैसे अप्लाई करना है कंपनी में। सबसे पहले बात करते हैं कि कंपनी के हिसाब से अगर आप सोचते हो तो कंपनी को किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले उनको रिक्वायरमेंट होती है आपके सीवी एंड कवर लेटर की। CV and cover letter company के अकॉर्डिंग होना चाहिए, आपकी प्रोफाइल सारा कुछ उसमें लिखा होना चाहिए, लाइक आपके स्किल्स के बारे में लिखा होना चाहिए, आपका पास्ट का एक्सपीरियंस है और आप क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं आपकी, वो सारी चीज़ें आपके सीवी एंड कवर लेटर में लिखी होनी चाहिए। तो CV and cover letter relevant बनाना है, आपका जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिखनी है, कंपनी को क्या रिक्वायरमेंट है हमने ये भी देखना होता है, ठीक है। अगर आप कंपनी के according CV cover letter prepare करते हो तो काफी चांसेस होते हैं कंपनी आपको सिलेक्ट कर लेगी, because कि देखो कंपनी को इंप्रेस करना होता है, कंपनी जो चाहती है देखना सीवी कवर लेटर, हमने वही सारी चीजें सीवी कवर लेटर में दिखानी होती हैं, तो आपको ये चीज़ का ध्यान रखना होता है। उसके बाद बात करता हूँ सेकंड स्टेप की। सेकंड स्टेप में आता है हमारा अप्लाई करने का प्रोसेस, हमने अप्लाई कैसे करना है, कौन सी वेबसाइट पे अप्लाई करना है और क्या स्टेप को फॉलो करना है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है। अप्लाई करने का मेरे हिसाब से जो एक तो तरीका होता है ना, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि हमने कंपनी कैसे फाइंड करनी है। अच्छी कंपनी फाइंड करना। देखो क्वांटिटी में बहुत सी कंपनीज हैं, आपको हज़ार से प्लस कंपनीज मिल जाएंगी जो पर्सन हायर करना चाह रही है, पर आपको किस कंपनी में जॉब मिलेगी, कौन सी कंपनी आपको ऑफर लेटर देगी, ये आपको फिल्टर करना होता है। मान लो कि आप सीक डॉट कॉम पे अप्लाई कर रहे हो, जोरा पे अप्लाई कर रहे हो या फिर कोई भी ऑस्ट्रेलियन पोर्टल पे अप्लाई कर रहे हो, तो वहाँ किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले ध्यान रखना होता है कि कंपनी जो है ना वो किस टाइप के पर्सन की वहाँ पे हायरिंग कर रही है। कई कंपनीज तो ऐसी होती हैं जो Australia में लोकल बंदों के लिए हायरिंग करती हैं। अगर आप उसमें अप्लाई करोगे, आपके वहाँ पे सीवी कवर लेटर में इंडियन लिखा होगा, तो जाहिर सी बात है कि आपका सेलेक्ट ही नहीं होगा, क्योंकि आप उनके क्राइटेरिया को क्रॉस कर रहे हो, ठीक है, क्राइटेरिया के अंदर नहीं आ रहे हो तो कोई फायदा नहीं है। आप ऐसे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ कंपनी में अप्लाई करो, कोई बेनिफिट नहीं है। बिकॉज कि देखो कंपनी की रिक्वायरमेंट क्या है। अगर कंपनी की रिक्वायरमेंट है कि मुझे दो साल एक्सपीरियंस वाला पर्सन चाहिए, आप एज अ फ्रेशर अप्लाई कर रहे हो, तो वो चीज़ कंसिडर नहीं होती, रेलिवेंट नहीं होती। तो हमने देखना है कंपनी को क्या रिक्वायरमेंट है, हमारा क्या एक्सपीरियंस है, हमने सीवी कवर लेटर में क्या डालना है, वो सारी चीज़ें करके वो एक पैकेज बन के ही आप अप्लाई करोगे कंपनी में तो ज़्यादा बेनिफिट होगा। और जैसे और इसमें अगर मैं ऑप्शन की बात करूं तो एक तो हो गया सीक डॉट कॉम पे अप्लाई किया, वेबसाइट पे अप्लाई किया। दूसरा ऑप्शन आता है कि हमने डायरेक्ट लिंक बनाने होते हैं कंपनी से। डायरेक्ट लिंक का क्या मतलब है, जैसे कि मेरे जो नोन में कंपनीज हैं, मेरे टाई अप्स हैं कंपनी के साथ, तो वो जो कंपनीज है वो सिर्फ और सिर्फ आपका सीवी एंड कवर लेटर मांगती हैं। आपका लाइक नॉर्मल सा जो प्रोसेस होता है, सीवी सिलेक्शन होती है, वहाँ पर हम उनको आपका सीवी कवर लेटर मेल करते हैं। देखो चीज़ पता है क्या है, कंपनी हमें बताती है कि सीवी कवर लेटर में क्या क्या चीज़ें मैंडेटरी होती हैं, किस टाइप का सीवी कवर लेटर होना चाहिए, किस टाइप की प्रोफाइल वाला बंदा हमें चाहिए, तो उस टाइप उस टाइप की प्रोफाइल वाला पर्सन को प्रोवाइड करते हैं, उस टाइप की स्किल्स वाला बंदा उनको प्रोवाइड करते हैं, तो उनकी सिलेक्शन जल्दी हो जाती है। आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शंस आते हैं कि आप या तो पोर्टल पे अप्लाई कर सकते हो या तो कंपनी में डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इन स्टेप को आपको फॉलो करोगे तो आपको लाइक आपका अप्लाई का प्रोसेस जो इजी हो जाएगा। थर्ड प्रोसेस की बात करूं तो थर्ड प्रोसेस जो है वो इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। देखो हमें कंपनी की तरफ से लाइक हमने सीवी कवर लेटर पहले प्रिपेयर कर लिया, अप्लाई कर लिया, अब हमें कंपनी की तरफ से मान लो ऑफर लेटर आ गया। ऑफर लेटर के बाद का क्या प्रोसेस होता है? ऑफर लेटर के बाद का प्रोसेस होता है हमने वीजा अप्लाई करना होता है। वीजा अप्लाई करने के लिए ना जो मेन डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो होता है पासपोर्ट और आपकी एजुकेशन से रिलेटेड डॉक्यूमेंट और लाइक आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट होते हैं, और आपका लगता है PCC and medical. PCC and medical आपने लोकल अपने एरिया से कराना होता है। देखो पीसीसी एंड मेडिकल के चक्कर में लोग पचास पचास हजार रुपए खर्च रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होता। नॉर्मल आप अपने एरिया में जाओ, किसी गवर्नमेंट डॉक्टर जाके मेडिकल करवा लो, पुलिस स्टेशन से पीसीसी होती है, पीसीसी करा लो, नॉर्मल सी यही डॉक्यूमेंट की नीड होती है। तो वीजा अप्लाई करते हो आप पोर्टल पे जाते हो, वहाँ फेक डॉक्यूमेंट हमें कोई अपलोड नहीं करना होता। जो हमारे जेन्युइन डॉक्यूमेंट होते हैं, ऑफर लेटर होता है, sponsorship लेटर होता है, अपने पासपोर्ट वगैरह होते हैं, वो सारी डॉक्यूमेंट हमने ओरिजिनल ही अपलोड करने होते हैं स्कैन करके। स्कैन आपने करना होता है क्लियर उसका, मतलब लाइक जब भी आप स्कैन करते हो तो वो इमेज आपकी क्लियर होनी चाहिए, तभी आगे जाके लाइक उनको चीज़ें सही से दिखेंगी, शो होंगी, तभी वो आपको आगे वीज़ा कंसिडर कर सकते हैं। तो इन स्टेप को आप फॉलो करके आप वीज़ा ले सकते हैं। चौथा मैं प्रोसेस आपको बताता हूँ कि जैसे आप लाइक आपका वीज़ा आ गया, ठीक है, तो वीज़ा देखो कंपनी के बेनिफिट की बात करता हूँ। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि जो कंपनी आपको फुल्ली स्पॉन्सर कर रही होती है ना, वो जो कंपनीज होती हैं वो आपको सारी चीज़ें आपके लिए प्रोवाइड करती है, फ्री में प्रोवाइड करती हैं। देखो जैसे आपने अप्लाई करा तो जो आपकी एम्बेसी फीस होती है वो कंपनी आपको प्रोवाइड करती है, जो भी आपकी फ्लाइट टिकट होती है वो भी आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। और अगर आप कंपनी में जाते हो तो आपका रहना खाना सब वहाँ पे फ्री होता है। तो वो चीज़ों का आपने ध्यान रखना होता है। कंपनी ऐसी सिलेक्ट करे जो हमें फुली स्पॉन्सर कर रही है, वही कंपनी के बिहाफ पे देखो अगर कंपनी अच्छी होगी, रेपुटेड कंपनी होगी, तो आपको फुली स्पॉन्सर करेगी, आपका कोई खर्चा नहीं आएगा। देखो आपका सिर्फ ये होता है कि आपने जो खर्चा करना होता है, आपने डॉक्यूमेंट्स करना होता है, आपने अप्लाई करने पे थोड़ा टाइम लगाना होता है। अगर आप ये सारी चीज़ें सही से करोगे तो कंपनी आपको जरूर अच्छी मिल जाएगी जो आपको फुली स्पॉन्सर करती है। तो बात करता हूँ कि उसमें लाइक कैसे कैसे कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, या फिर आपने कोई ग्रेजुएशन करी हुई है तो आप अप्लाई कर सकते हो। या फिर अगर आप लाइक कई लोग होते हैं जो फ्रेशर होते हैं, कई लोग होते हैं एक्सपीरियंस्ड होते हैं, तो दोनों के लिए वैकेंसीज हैं। वेयर हाउस में है, क्लीनिंग में है, और शॉपकीपर में आप कर सकते हो, सेल्स में कर सकते हो, आप कंप्यूटर ऑपरेटर ऐसा कर सकते हो। ऐसी बहुत सारी वैकेंसी है, तीन लाख से ज़्यादा प्लस वैकेंसीज हैं, तो आप उनमें अप्लाई कर सकते हो। सैलरी की बात करूँ तो आपको वहाँ पे जो स्टार्टिंग सैलरी होती है छः हज़ार ऑस्ट्रेलियन डॉलर, सात हज़ार ऑस्ट्रेलियन डॉलर से स्टार्ट होती है आपकी सैलरी, जो कि ईजिली आपका तीन से साढ़े तीन लाख इंडिया का बन जाता है। काफ़ी अच्छा सैलरी पैकेज कंपनी देती है। पहले तो रहना खाना कंपनी की तरफ से सब कुछ कंपनी प्रोवाइड कर रही है आपको, आपको बस वहाँ पे काम अपने जेन्युइन तरीके से करना है, हार्ड वर्क करना है आपको वहाँ जाके, ताकि देखो कंपनी के साथ हमें रिलेशन बिल्ड करना है। कंपनी के साथ हम अच्छा रिलेशन बिल्ड करने का फायदा क्या होता है? फायदा ये होता है कि हमें कल को पीआर का प्रोसेस करवाना है, अपनी फैमिली को वहाँ बुलाना है, तो ईजी हो जाता है। कंपनी से रिलेशन हमेशा अच्छा बना के रखना चाहिए। मेरे जो बहुत सारे सब्सक्राइबर जो यहाँ से जाते हैं ना, मैं उनको यही चीज़ बोलता हूँ, देखो Visa लेना कोई बड़ी चीज़ नहीं है। वीज़ा आपका आ गया, आपको वहाँ कंपनी से रिलेशन बनाना होता है, आपने Australia में उनके अनाउंस को फॉलो करना होता है ताकि आपको आगे जाके पीआर मिले। काम करना तो देखो जो लोगों का सपना है पैसा कमाना, पर एक होता है कि हमने वहाँ सेटलमेंट लेनी है, तो सेटलमेंट लेना चाहते हो तो इन सारी चीज़ों को आपने अच्छे से फॉलो करना होता है। होप कि आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है, अप्लाई करने में डाउट है, सीवी कवर लेटर में डाउट है, और लाइक अगर आपका ऑफर लेटर आ गया आपने चेक करवाना तो मेरे थ्रू चेक करवा सकते हो। स्क्रीन में दिए गए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करो, मुझसे बात करो, मेरी टीम से बात करो, आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिलेगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है और लाइक आपको लगता है कि इन्फॉर्मेशन आपको जेन्युइन मिली है तो आप इसको शेयर कर सकते हो अपने फ्रेंड के साथ, ताकि वो भी किसी फ्रॉड से बच सके, कोई फ्रॉड में ना आ सके, अपने पैसे खराब ना करे। So thank you so much.